नमस्कार, स्वागत है सबका अध्ययन मंत्रा के इस चैनल पर। एक बार फिर से मैं डॉक्टर तिवारी हाजिर हूं आपका एक छोटा सा और पोर्शन लेकर के। कल हमने जो है बताई थी आपको short trick how to solve questions of sentence arrangement, P Q R S के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व किए जाएं without wasting time and to gain the maximum weightage, P Q R S को कैसे अरेंज किया जाए। कल हमने उसकी बात की थी, कल हमने कुछ ट्रिक बताया था। उम्मीद है आपने वीडियो देखा होगा और आपको पसंद भी आया होगा। और आप अपने कमेंट्स जो है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं सारे कमेंट्स वहीं से देखता रहता हूँ। और आज जो हम आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताने वाले हैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही इंपॉर्टेंट, और फिर से वही बात कहूँगा कि सारे एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है, सिर्फ यूपी टीजीटी पीजीटी के लिए नहीं बल्कि डी ट्रिपल एस बी के लिए भी, केवीएस के लिए भी, एनवीएस के लिए भी, यहाँ तक कि एसएससी के लिए और बैंक के लिए भी वो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आज हम उसी की बात करने जा रहे हैं, आज हम उसी की ट्रिक बताने जा रहे हैं। और अभी आप देखिएगा दो मिनट की ट्रिक बताऊंगा और दो मिनट में आप जो है दस अगले क्वेश्चन सॉल्व करने के पोजीशन में पहुंच जाओगे। आज का हमारा चैप्टर वही है और आज के हमारे चैप्टर का नाम है voice. Voice active passive. Clear? Active passive दो टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। पेपर में कभी-कभी आता है, एक सेंटेंस दिया है पैसिव वॉइस और कह देगा कि एक्टिव वॉइस बना दीजिए, दूसरा सेंटेंस दे देगा एक्टिव वॉइस में और कह देगा पैसिव वॉइस बना दीजिए। तीसरा ये दिया होगा कि which of the following is a passive sentence या which of the following is an active sentence. तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं आज हम आपको उसी के ट्रिक बताने जा रहे हैं, उसी के फार्मूले को बिना किसी फार्मूले के किस तरीके से टेक्निकली किस तरीके से जुगाड़ करके हम आंसर लगा दें, उसी जुगाड़ की बात करने वाले हैं आज हम अपनी क्लास के इस वॉइस के पोर्शन में। यद्यप क्लास बहुत छोटी होती है, बहुत थोड़ी देर की होती है, बट फुल ऑफ मीनिंग और फुल ऑफ सेंस होती है और फुल ऑफ टेक्निक्स होती है, ताकि आप जब क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करें तो क्वेश्चन देखते ही आप आंसर कैसे निकालें। मैं आज आपको वो ट्रिक बताने वाला हूं। पहले आपको बताता हूं how to make a sentence passive. Clear? देखिए, कोई भी सेंटेंस आपको ये पता है कि बिना वर्ब के नहीं होता। वर्ब हर सेंटेंस में जरूर होती है, चाहे वो एक्टिव हो और चाहे वो पैसिव हो। तो वर्ब पर थोड़ा सा ध्यान देने की ये बात है कि वर्ब के चार फॉर्म होते हैं, ये भी आपको पता है, first form, second form, third form और फोर्थ फॉर्म, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं ग्रामर की लैंग्वेज में, प्रेजेंट, पास्ट, पास्ट पार्टिसिपल और प्रेजेंट पार्टिसिपल, ये चार नाम होते हैं। तो जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो, और जो वर्ब की सेकेंड फॉर्म होती है वो, ये दोनों हमेशा ही एक्टिव वॉइस होते हैं, राइट। अगर किसी सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग है या किसी सेंटेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग है तो आप ये समझ लीजिएगा कि सेंटेंस एक्टिव वॉइस है, यही उसका फार्मूला है। क्लियर? अगर किसी सेंटेंस में डू लगा है, डज लगा है या डिड लगा है तो आप समझ लेंगे कि सेंटेंस क्या है, सेंटेंस एक्टिव वॉइस में दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो होगा कि he does not listen to me, he does not listen to me, वो मुझे सुनता नहीं है, ये एक्टिव सेंटेंस हो जाएगा। आ, दूसरे से हम वर्ब की बात करें कि अगर ये दिया है कि you do not work hard, you do not work your work, तो सेंटेंस एक्टिव वॉइस हो जाएगा। अगर ये लिखा है I came here on time, तो I came here, came is the second form of the verb, active voice हो जाएगी। क्लियर? वैसे केम इंट्रांजिटिव वर्ब है, बट मैं अभी आपको वहां नहीं ले जा रहा हूं, आपको सिर्फ ये बता रहा हूं she wrote a letter, तो रोट राइट की सेकेंड फॉर्म है तो एक्टिव वॉइस बन जाएगी। एक्टिव वॉइस ही आपके पहचानने का तरीका बता रहा हूं। क्लियर? वर्ब की जो थर्ड फॉर्म होती है जिसका ग्रामर में नेम होता है पास्ट पार्टिसिपल। क्या नाम होता है? पास्ट पार्टिसिपल हम कहते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म को। और आज के चैप्टर के लिए हम आपको बताएं कि जो third form of the verb है इसी को पैसिव वर्ब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पैसिव वर्ब कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि अगर हमको कोई भी सेंटेंस पैसिव वॉइस में चेंज करना है तो बिना वर्ब की थर्ड फॉर्म के कोई भी सेंटेंस पैसिव वॉइस नहीं बन सकता। बिना वर्ब की थर्ड फॉर्म के कोई भी सेंटेंस पैसिव वॉइस नहीं बन सकता। ये सबसे पहला फार्मूला है। अगर आपसे ये कहा जाए कि which of the following sentence is in passive voice, तो आप सबसे पहले क्या सर्च करेंगे? वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ एक और बात ये होती है कि वर्ब की थर्ड फॉर्म काम क्या करती है। अगर हम वॉइस की बात करें, टेंस की बात करें, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म हमें परफेक्ट टेंस बनाने में मदद करती है। जैसे आप ये सेंटेंस लिखते हो कि I have written, right, I have written a letter, तो हैव यहां पर हेल्पिंग वर्ब है और रिटन वर्ब की थर्ड फॉर्म है। ये सेंटेंस हो गया है प्रेजेंट परफेक्ट का third form of the verb है। थर्ड फॉर्म क्या करती है? एक्टिव वॉइस में भी ऐसा नहीं कि थर्ड फॉर्म सिर्फ पैसिव में होती है, थर्ड एक्टिव में भी होती है और पैसिव में भी होती है। जब पैसिव में होती है उसको पैसिव वर्ब कहा जाता है।
अब अगला मुद्दा ये है कि कैसे हम ये आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा एक्टिव है और कौन सा पैसिव है, अगर दोनों ही थर्ड फॉर्म है, राइट। तो उसके लिए ये जान लीजिए कि जब हम पैसिव वॉइस की बात करेंगे तो पैसिव वॉइस के लिए हमारे पास एक रामबाण है, और वो रामबाण ये है कि जब वर्ब की थर्ड फॉर्म इस बी के साथ आती है तो सेंटेंस पैसिव वॉइस होता है, राइट। वर्ब की थर्ड फॉर्म किसके साथ आती है? वर्ब की थर्ड फॉर्म जब बी के साथ आती है तो थर्ड फॉर्म होता है। अब बी क्या होता है? बी को आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि इज, एम, आर, ये प्रेजेंट टेंस है बी के, वाज और वर ये बी के पास्ट टेंस हैं। क्लियर? ये प्रेजेंट टेंस है और वो पास्ट टेंस है। क्लियर? ये प्रेजेंट है इज, एम, आर और वाज वर पास्ट टेंस है। अब देखिए, अगर आपको प्रेजेंट की पैसिव बनाना है तो इज, एम, आर के साथ थर्ड फॉर्म लगाएंगे, पास्ट की पैसिव बनाना है तो वाज वर के साथ हम थर्ड फॉर्म लगा देंगे, सेंटेंस पास्ट का पैसिव बन जाएगा। अगर ऐसी सिचुएशन आती है कि is, am, are, was, were कोई भी अप्लीकेबल नहीं है, कोई भी नहीं लगा है, तो बी की एक और फॉर्म है बीन, तो हम बीन के साथ थर्ड फॉर्म को देख लेंगे कि बीन के साथ थर्ड फॉर्म लगा है कि नहीं, क्योंकि वो भी बी की ही फॉर्म है। क्लियर? अगर बीन के साथ भी थर्ड फॉर्म लगा है तो भी सेंटेंस पैसिव वॉइस में चला जाएगा। और बीन एक हो गया, और अगर is, am, are, was, were, be, been में से कोई अवेलेबल नहीं है, राइट, अगर इसमें से is, am, are, was, were, been कोई भी अवेलेबल नहीं है तो बी खुद आएगा और अपने साथ थर्ड फॉर्म ले लेगा और सेंटेंस पैसिव वॉइस में बना देगा। बी खुद आकर के थर्ड फॉर्म लेकर के सेंटेंस को पैसिव वॉइस में बना देगा। यही फार्मूला है, यही ट्रिक है एक्टिव से पैसिव को पहचानने की। How to identify a sentence whether it is in active or in passive, then you have to look for be plus third form of the verb. अगर be के साथ थर्ड फॉर्म लगी है तो सेंटेंस पैसिव वॉइस में चला जाएगा। और इसी पर अभी हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे जो पेपर में पूछे गए हैं। तब तक थोड़ा और डाउट क्लियर कर दें, एक पॉइंट और बता दें। सपोज दैट कि एक्टिव वॉइस में बी का यूज हुआ है, जैसे he is teaching me, clear, he is teaching me. यहां पर इज क्या है, इज खुद बी है, और बी के साथ कौन सी फॉर्म लगी है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म, थर्ड फॉर्म नहीं है। इसका मतलब ये क्या है, ये पैसिव वॉइस ना होकर के ये क्या है, एक्टिव वॉइस है, राइट। अब पैसिव वॉइस कब बनेगी, जब बी के साथ थर्ड फॉर्म लगा दी जाए। जैसे सेंटेंस ये लिख दिया जाए कि I am being taught, clear. अब ये देखिए, ये हो गया बी और ये हो गया टॉट। अब आप कहेंगे सर आपने ये तो नहीं बताया था कि आईएनजी भी लगेगा। हमने आईएनजी लगाया नहीं है, हमने आईएनजी जो टीचिंग में लगा हुआ था ना आईएनजी टीच में, उसी को यहां पर उधार लेकर के जोड़ दिया है, वहां से उठाया है और यहां पर जोड़ दिया है, अपने मन से कुछ नहीं किया है। तो जब थर्ड फॉर्म में तो आईएनजी लगता नहीं, टॉटिंग तो बनेगा नहीं, तो जब टॉटिंग नहीं बनेगा तो बी में ही आईएनजी जोड़ देंगे और सेंटेंस पैसिव बन जाएगा। आइए इसी पैटर्न पर कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ये देखिए, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर 2010 का क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश TGT का, राइट। 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है, सेंटेंस है दी ऑर्गेनाइजर, एक minute, the organiser will exhibit the paintings till the end of the month, right. आपको कुछ सेंटेंस में समझ नहीं आया, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको समझना है ही नहीं, आपको तो सिर्फ पैसिव बनाना है। अब देखिए, एग्जिबिट वर्ब की कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है, राइट। सेंटेंस क्या हो गया, सेकेंड फॉर्म और फर्स्ट फॉर्म है, तो सेंटेंस क्या बनेगा, सेंटेंस बन जाएगा एक्टिव वॉइस, राइट। अब आपको वॉइस चेंज करनी है, इसका मतलब आपको एक्टिव का पैसिव बनाना है। अब हेल्पिंग वर्ब यहां पर दी है विल, विल और एग्जिबिट। अब विल के साथ इज एम आर नहीं आ सकता, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी है तो वाज वर्ब का क्वेश्चन ही नहीं है, राइट। अब इज एम आर आ नहीं सकता, तो जब हमने आपको बताया था हमारे पास कुछ उपलब्ध ना हो तो हम बी को खुद लगा देते हैं। तो वर्ब क्या है, विल एग्जिबिट, और जब हम इसका पैसिव बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, विल के बाद हो जाएगा बी, और एग्जिबिट में हम थर्ड फॉर्म इसको बना देंगे और क्या बन जाएगा, E X H I B I T E D, exhibited, right, exhibited. ये हो गया हमारा थर्ड फॉर्म, बी लगा है, थर्ड फॉर्म लगा है। अब जहां पर ये पैटर्न आपका दिया हो वही सेंटेंस पैसिव वॉइस में हो जाएगा। अब आप देखिए यहां पर नहीं दिया है, ये नहीं होगा, right. The paintings will be presented in an exhibition, यहां एग्जिबिट वर्ब दी थी, यहां नाउन बना दिया है, ये नहीं होगा। एन एग्जीबिशन दे दिया है, अब ये भी नहीं होगा, क्लियर, क्योंकि वर्ब का बनना है। वर्ब कहां बनी है, डी में एग्जिबिटेड, विल बी एग्जिबिटेड, और यही आपका करेक्ट आंसर है। आई थिंक बिल्कुल पॉइंट आपका क्लियर हो गया होगा कि कैसे पैसिव बनाई जाती है या कैसे पैसिव का आंसर टिक किया जाता है, कैसे लगाया जाता है। सेंटेंस देख करके आप समझ गए होंगे। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं सेम पैटर्न पर ही। सेम ट्रेन ग्रेजुएट टीचर 2010 का ही क्वेश्चन है। The PM was to have opened the dry, uh, the dry dock. The PM was to have opened the dry dock. Was लगा है, फिर to have लगा है, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है। अब to have opened लिखा है, बीन नहीं लगा है ना, तो जब बीन नहीं लगा है इसका मतलब क्या है, ये ये फिर है Active Voice, और आपको इसका पैसिव बनाना है तो क्या बन जाएगा, टू हैव ओपन्ड का पैसिव क्या बनेगा, to have been opened. Answer देख लीजिए क्या है, टू हैव बीन ओपन्ड कहाँ लिखा है, the dry dock was to have been opened by the PM. आपको बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना है, एक्सपेक्टेड कहीं क्वेश्चन में था नहीं, ओपनिंग क्वेश्चन में कहीं था नहीं, शेड्यूल्ड क्वेश्चन में कहीं था नहीं, तो जो क्वेश्चन में था उसी का आंसर यहाँ पे लगना है और आंसर टिक हो गया है। Very simply, without wasting time, without going to the meaning, meaning भी नहीं हमसे मतलब है, समझना तो है ही नहीं, हमें आंसर टिक करना है और आंसर फार्मूले पर और ट्रिक पर करेक्ट होता है। मुझे लग रहा है कि आप इसको एंजॉय कर रहे होंगे और जब आप पेपर सॉल्व करेंगे तो इसका बिल्कुल ध्यान रखेंगे अपने पेपर में और बहुत इजीली क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं आप। क्लियर? इसी पैटर्न पर आप एक और क्वेश्चन देखिए, TGT का ही क्वेश्चन है, 2001 में पूछा गया है। लिखा है चेंज द वॉइस। अब चेंज द वॉइस का मतलब ये होता है कि सबसे पहले तो खुद पहचान लीजिए कि एक्टिव है कि पैसिव, तब तो बनाएंगे। एक्टिव होगा तो पैसिव बनाएंगे, पैसिव होगा तो एक्टिव बनाएंगे। अब हमने आपको बताया कि अगर फर्स्ट फॉर्म और सेकेंड फॉर्म दी है तो सेंटेंस हमेशा एक्टिव होता है। यहां पर दिया है डिड, डिड का मतलब है कि सेंटेंस क्या है, एक्टिव है, और दूसरे डिड का मतलब ये है कि सेंटेंस पास्ट में है। अब अगर सेंटेंस पास्ट में है तो जब पैसिव बनाएंगे तो बी की कौन सी फॉर्म आएगी, वाज या वर, राइट। वाज या वर का प्रयोग करेंगे और वर्ब है बाय, और बाय की थर्ड फॉर्म क्या होती है, बॉट। क्लियर? बाय की थर्ड फॉर्म होती है बॉट।
बाय, बॉट, बॉट, खरीदना। अब आप देख लीजिए उत्तर क्या लगा है, उत्तर क्या होगा। एक और पॉइंट यहां पर मैं आपको बता दूं कि ये सेंटेंस जो है इंटरोगेटिव है, है ना, क्योंकि वेयर के साथ सीधे डिड लगा है, और जब सेंटेंस इंटरोगेटिव हो तो पैसिव भी इंटरोगेटिव होगा। कोई छेड़खानी सेंटेंस स्ट्रक्चर के साथ आप नहीं करेंगे। जिस सेंटेंस को जिस पार्ट में लिखा है, अगर वो इंटरोगेटिव है तो इंटरोगेटिव होगा, अगर अफर्मेटिव है तो अफर्मेटिव होगा, अगर इंपरेटिव है तो इंपरेटिव होगा। पैसिव वॉइस उसी में होगी जिसमें एक्टिव है। मतलब यहां पर क्वेश्चन दिखा हुआ है, वेयर के साथ सेकेंड फॉर्म में डिड लगी है और फिर क्वेश्चन मार्क भी, तो हमारा उत्तर क्या होने वाला है इसमें से कि हमारा उत्तर भी निगेटिव सॉरी इंटरोगेटिव ही होगा। अब देखिए क्या इसमें से कोई सेंटेंस ऐसा है जो इंटरोगेटिव है? वेयर के बाद सीता लिखा है, ये नहीं है। फ्रॉम वेयर के बाद डिड लगा है, ये भी नहीं है। यहाँ एक चीज आप और देखेंगे कि यहाँ बाट सीधे सेकेंड फॉर्म लगा दी है, वाज वर नहीं आया है, ये नहीं है। यहाँ पे लिखा है where was the hat bought by Sita, where के जगह पर वेयर आएगा, डिड के जगह पे वर्ब आएगी, सब्जेक्ट हैट है वहां पर, यहाँ हैट आ जाएगा, बाय की थर्ड फॉर्म आ जाएगी। Where was the hat bought by Sita, this is the correct answer. D none of these है जो आपको पढ़ना ही नहीं है। आई थिंक अब बिल्कुल क्लियर हो गया है कि आप पैसिव वॉइस को कैसे सॉल्व करेंगे अपने पेपर में। एक और एग्जाम्पल देखते हैं और फिर उस एग्जाम्पल से क्लोज करते हैं कुछ आपको होमवर्क दे करके। टीडीटी 2001 का क्वेश्चन है, राइट। सेंटेंस लिखा है we may finish the work soon, we may finish the work soon. May helping verb है और फिनिश वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, मतलब सेंटेंस एक्टिव वॉइस में है। पैसिव जब हम बनाएंगे तो मे कभी बदलेगा नहीं, वही रह जाएगा। फिनिश की थर्ड फॉर्म बनानी है तो मे के साथ बी लगा देंगे। जितने भी मॉडल वर्ब होते हैं उनके साथ हम बी का प्रयोग कर देते हैं, will be, shall be, can be, could be, may be, might be, right. और फिर वर्ब की third form may be finished आना है। अब आप देखिए मे बी फिनिश्ड किस ऑप्शन में दिया है, वही आपका उत्तर है। मे बी फिनिश्ड यहाँ दिया है, माइट होना नहीं है, माइट होना नहीं है, नन ऑफ दीज होना नहीं है, क्योंकि ऊपर आंसर एक करेक्ट दिया हुआ है। The work may be finished soon, ये शॉर्ट ट्रिक है जिससे आप आंसर को बिना ज्यादा मेहनत किए, ज्यादा मेहनत बिना किए आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं, जुगाड़ से सॉल्व कर सकते हैं। और जैसे कि पूरा उत्तर प्रदेश जुगाड़ से चलता है, वैसे पेपर में भी थोड़े जुगाड़ की जरूरत होती है।
और देखिए फिर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूँ कि मेहनत करने वालों का सिलेक्शन नहीं होता, वो जमाना नहीं है। अब स्मार्ट वर्क करने वालों का जो है सिलेक्शन होता है। और अगर आपको टीचर बनना है, if you want to get a job, if you want to crack the examination, then you have to be a smart student, you have to be a smart worker like me, right. हमारी तरीके से आपको स्मार्ट बनना है, स्मार्ट काम करना है, अध्ययन मंत्रा की तरह आपको हर पैटर्न को पकड़ करके चलना है एग्जाम क्लियर करने के लिए। तो आज की क्लास में हम इतना ही बात करेंगे एक्टिव से पैसिव वॉइस की। इसके बाद कुछ क्वेश्चंस अभी आपकी स्क्रीन पर आएंगे, आप उस क्वेश्चन का आंसर करेंगे और आप कमेंट बॉक्स में अपने आंसर ड्रॉप करेंगे और फिर अगर कोई कंफ्यूजन होगी तो नेक्स्ट क्लास में जब हम आएंगे तो उस पर फिर से चर्चा करेंगे। क्वेश्चन तब तक आप फटाफट देख लें। एक क्वेश्चन ये है PGT 2010 का, which one of the correct passive voice form of novels interest me. इस सेंटेंस का आपको पैसिव बनाना है, नॉवेल्स इंटरेस्ट मी, और ये उसके ऑप्शंस दिए हैं। आप अपने स्क्रीन पर होल्ड करके उसको जो है पॉज करके आंसर्स के ऑप्शंस देख लेंगे। क्लियर। अगला क्वेश्चन जो है TGT 2010 का है, they are pulling down the old theatre. वो ओल्ड थिएटर को गिरा रहे हैं, एक्टिव है कि पैसिव है, और फिर कैसे आप इसको चेंज करेंगे। अगला क्वेश्चन फिर PGT 2010 का है, द ऑर्गेनाइजर्स विल एग्जिबिट, ये तो हमने आपको करा ही दिया है। TGT 2010 का क्वेश्चन है एक, he expected us to offer him the job, आपको इसकी पैसिव बनाना है, to offer him a job, right. और इसके बाद फिर TGT 2000, an uneasy silence succeeded the shot, an uneasy silence succeeded the shot, ये क्वेश्चन है। फिर TGT 2000 का ही है, ये भी हमने आपको करा दिया है। 2002, अ, जो है 13 का क्वेश्चन है, change the voice, why did he defraud you of your earnings, उसने आपको डिफ्रॉड क्यों कर दिया आपकी अर्निंग से, इसकी आपको पैसिव बनाना है, ऑप्शंस आपके ये हैं। फिर 2013 TGT का ही क्वेश्चन है, change the sentence into passive voice, मतलब यहाँ पर ये क्लियर हो गया सेंटेंस एक्टिव वॉइस में है और आपको पैसिव बनाना है। Change the sentence into passive voice, फिर है सेंटेंस दिया हुआ है और आपको सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसकी वॉइस चेंज कर देना है, राइट। आज के लिए इतना ही, यही क्वेश्चंस हैं जो आपको सॉल्व करने हैं और कमेंट बॉक्स में हमारे आंसर करना है। नेक्स्ट क्लास हम जल्दी ही मिलेंगे और एक और शॉर्ट ट्रिक के साथ एक और सेक्शन लेकर के आपके एग्जामिनेशन का। थैंक यू वेरी मच। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ, अध्ययन मंत्रा के साथ बने रहिए, अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए और जहाँ भी हमारी हेल्प की आपको ज़रूरत हो वहाँ पर बड़े भाई की तरह आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। जो भी आपके इश्यूज़ हों, जो भी आपके पास मटेरियल ना हो, जो भी चीज़ें आपको समझ में ना आती हों, उसके लिए हम 24/7 यहाँ पर अवेलेबल हैं सिर्फ आपके लिए। Thank you very much. Enjoy your day, enjoy your day, save yourself, save your neighbours, save your parents. Thank you so much.